हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप कैश डिपॉजिट यानी पैसा जमा करने वाला फॉर्म कैसे भर सकते हैं। इससे लास्ट वीडियो में हमने सीखा था कि आप पैसे निकालने का फॉर्म कैसे भर सकते हैं। अगर आप पैसे निकालने का फॉर्म भरना है तो आप लास्ट वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। तो उससे पहले मैं आपको यहाँ पर बता दूं, बैंक्स में आपको मोस्टली दो ही तरीके के फॉर्म मिलेंगे। एक तो हमारा होता है कैश विड्रॉल का यानी पैसे निकालने वाला, दूसरा होता है कैश डिपॉजिट यानी पैसा जमा करने वाला। तो आपको ये पहचानना बहुत ज़रूरी है कौन सा हमारा फॉर्म जमा करने का और कौन सा पैसा निकालने का है। तो मोस्टली केसेस में आप देखेंगे यहाँ पर जो जमा करने वाला फॉर्म होता है वो थोड़ा लंबा होता है और मोस्ट कॉमन यहाँ पर आपको कैश डिपॉजिट की जो अमाउंट है वो यहाँ पर भरने के लिए अलग अलग ऑप्शन मिलते हैं। कौन से पैसे आपके कितने, यानी कि दो सौ के कितने नोट है, पाँच सौ के, इस तरीके से आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा। तो ये आप पहचान सकते हैं हमारा डिपॉजिट वाला फॉर्म है। मोस्ट कॉमन यहाँ पर आपको दो पार्ट मिलेंगे इस फॉर्म में देखने के लिए। एक ये वाला पार्ट होता है, ये हमें घर पर लाने के लिए मिल जाता है, यानी रिसिप्ट होती है, ये हमारा बैंक में जमा हो जाता है। और डिपॉजिट वाला फॉर्म जो है वो थोड़ा छोटा होता है। तो ये पहचान है, कॉमन सी पहचान है, आप इजीली इसे पहचान लेंगे। अब यहाँ पर चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और फॉर्म भरने की प्रोसेस को सीखते हैं। तो यहाँ पर पैसा जमा करने वाला जो फॉर्म होता है वो यहाँ पर दोनों भाषा में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। कैश विड्रॉल का फॉर्म जो एक ही तरफ होता है और डिपॉजिट वाला दोनों तरफ होता है। एक तरफ यहाँ पर टोटली डिटेल्स आपको हिंदी में भरने का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप इंग्लिश में भरना चाहते हैं तो इस तरीके से आपको इस तरफ इंग्लिश वाला पूरा फॉर्मेट मिल जाएगा। जिस भी लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल रहते हैं उस लैंग्वेज में फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरना किसी भी लैंग्वेज में कोई कंपलसरी नहीं होता है। तो मैं आपको बताऊंगा कि आप हिंदी में कैसे भर सकते हैं। देखिए, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जिस बैंक में आपका खाता होता है उसी बैंक में आप पैसे निकाल सकते हैं, लेकिन आप जमा किसी भी ब्रांच में कर सकते हैं, चाहे आपका किसी बैंक ब्रांच में खाता हो और किसी भी ब्रांच में आप पैसे को जमा कर सकते हैं। तो सबसे पहले लिखा हुआ खाते में जमा किया, तो जिस ब्रांच में आप पैसे जमा कर रहे हैं उसकी ब्रांच का नाम यहाँ पर आपको लिख देना है। देख सकते हैं इस तरीके से आपको ब्रांच का नाम भर देना है। अब यहाँ पर लिखा हुआ मेरा खाता शाखा में है, अब जिस ब्रांच में आपका खाता वो यहाँ पर भर देना है। तो मैं सेम ब्रांच में जमा कर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पर दोनों ब्रांच का नाम सेम लिखा है। बाकी यहाँ पर अगर आप जिस खाते में जिस ब्रांच में जमा कर रहे हैं वो ब्रांच का नाम यहाँ पर लिखेंगे, जिस ब्रांच में आपका अकाउंट है वो ब्रांच का नाम यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको खाता नंबर भरना है। तो खाता नंबर आपको ध्यान रखना है, जितने डिजिट का आपका खाता होता है उतने उतने ही कॉलम यहाँ पर आपको खाता संख्या में देखने के लिए मिलेंगे। जैसे हमारा बैंक ऑफ बड़ौदा में अकाउंट नंबर चौदह अंक का होता है तो यहाँ पर आपको चौदह नंबर ही देखने के लिए मिलेंगे। मोस्ट केसेस में ऐसा हो सकता है आपका अकाउंट पुराना है तो कम डिजिट का हो और यहाँ पर आपको ज़्यादा कॉलम्स देखने के लिए मिल रहे हो, तो ऐसे में आपको गिन लेना है कितने कॉलम है और आपका अकाउंट कितने डिजिट का है। अगर आपके अकाउंट नंबर से यहाँ पर ज़्यादा कॉलम होते हैं तो कॉलम आप आगे के कॉलम छोड़ेंगे, पीछे का कॉलम पूरे भर देंगे, पहले गिन लेंगे, उसके बाद जितने भी एक्स्ट्रा होते हैं वो आगे के छोड़ेंगे। ऐसा नहीं है कि आप आगे से भर दें अकाउंट नंबर और पीछे के कॉलम खाली छोड़ दें।
तो आपको मोस्ट ध्यान रखना है, यहाँ पर पीछे से आपको अकाउंट नंबर पूरा फिल करना है, आगे के कॉलम्स को छोड़ सकते हैं। और दूसरा यहाँ पर ये भी ध्यान रखना है, आपको किसी भी तरीके की इस फॉर्म में कटिंग नहीं करनी है। फॉर्म में किसी भी तरीके की कटिंग हो जाती है तो आप दूसरा फॉर्म भरेंगे, उसी में कटिंग करके कुछ भी करेक्शन नहीं करेंगे। तो यहाँ पर आपको अपना पूरा अकाउंट नंबर भर देना है। तो इस तरीके से आपको अपना पूरा अकाउंट नंबर भर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा वर्चुअल खाता संख्या। तो आजकल के टाइम में ज़्यादातर जो अकाउंट्स हैं वो ऑनलाइन ही खुल रहे हैं, तो ऐसे में हमें एक वर्चुअल अकाउंट नंबर भी मिलता है जो कि आपके पास मोस्टली केसेस में नहीं होगा। तो इसको हम ब्लैंक छोड़ेंगे, इसमें कुछ भी नहीं भरेंगे। उसके बाद यहाँ पर पूछा जाएगा खाते का प्रकार। तो खाते मोस्टली हमारे दो तरीके के होते हैं। एक तो हमारा होता है सेविंग अकाउंट यानी कि बचत खाता, दूसरा होता है हमारा करंट अकाउंट यानी कि चालू खाता। तो जो भी आपका खाता है, अगर आपका कोई बिजनेस का खाता है तो उस केस में आपका चालू खाता होगा यानी करंट अकाउंट, और बाकी अगर आपका नॉर्मल खाता है तो आपका सेविंग खाता ही होगा। तो यहाँ पर आपको लिख देना है बचत, इतना लिख देंगे बचत खाता। ऊपर यहाँ पर दिनांक पूछी जाएगी, तो जिस दिनांक के लिए आप पैसे जमा कर रहे हैं वो दिनांक यहाँ पर आपको भर देनी है। उसके बाद यहाँ पर लिखा गया बैंक का नाम एवं शाखा। तो ये जो पूरा कॉलम है ये होता है चेक के लिए। अगर आप कोई चेक जमा कर रहे हैं, जिस भी बैंक का चेक होता है उस बैंक का यहाँ पर नाम लिखेंगे और शाखा का नाम लिखेंगे। चेक का नंबर एवं दिनांक पूछा जाएगा, तो यहाँ पर चेक आपका होगा, उसमें आपको एक चेक नंबर मिलेगा, वो चेक नंबर यहाँ पर आपको भर देना होता है और उसकी डेट डाल देनी होती है। जितने भी अमाउंट का आपका चेक होता है वो अमाउंट यहाँ पर भर देनी होती है। और उसके बाद यहाँ पर अगर आपके एक से ज़्यादा चेक होते हैं तो उनकी डिटेल देंगे, नीचे उसका टोटल करके अमाउंट का यहाँ पर लिख देंगे। अगर यहाँ पर आपके पास चेक नहीं है तो इस कॉलम को यहाँ पर छोड़ देंगे। हमारे पास चेक नहीं है, हम कैश को जमा कर रहे हैं, तो यहाँ पर कैश की डिटेल्स देंगे। यहाँ लिखा हुआ नगद जमा, अब हम नगद की डिटेल्स देंगे। तो यहाँ पर 2000 का तो नोट हमारा बंद हो चुका है, तो इसे ऐसा ही छोड़ देंगे। अब यहाँ पर लिखा हुआ 500 गुणा, तो यहाँ पर आपके पास 500 के कितने नोट है वो यहाँ पर भर देंगे। हमारे पास मान लीजिए एक 500 का नोट है, तो यहाँ पर लिख देंगे पाँच सौ रुपये हो गए हमारे। और यहाँ पर आपको ये चिन्ह बनाना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद आपके पास 200 के कितने नोट है, तो हमारे पास 200 का एक भी नोट नहीं है। उसके बाद 100 का कितने नोट है, तो हमारे पास 100 के पाँच नोट है, तो यहाँ पर लिख देंगे सौ गुणा पाँच हमारे पाँच सौ रुपये ये हो गए। उसके बाद यहाँ पर और बाकी जितने भी नोट्स होते हैं उनको यहाँ पर अमाउंट उनकी यहाँ पर लिख देंगे काउंटिंग कितने नोट्स हैं आपके पास और गुणा करके यहाँ पर उनका कितना मूल्य होगा वो भर देंगे। उसके बाद जितने भी नोट्स होते हैं उनको आपको टोटल यहाँ पर करना है। हमारे केसेस में एक हज़ार हुआ तो एक हज़ार लिखेंगे, तो ये हमारा टोटल अमाउंट हो गया। उसके बाद जमा करता है हस्ताक्षर, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ आपके अकाउंट में पैसे कोई भी जमा कर सकता है, तो आपके सिग्नेचर मैच होना ज़रूरी नहीं है। मेरे भाई का अकाउंट है तो मैं उसमें पैसे जमा कर सकता हूँ, या मेरा अकाउंट है तो उसमें मेरा भाई भी पैसे जमा कर सकता है और वो यहाँ पर अपने सिग्नेचर कर सकता है। तो ये आपको कंपलसरी नहीं है कि आपके अकाउंट में जो सिग्नेचर है वो ही यहाँ पर होने चाहिए। तो यहाँ पर आप कोई भी सिग्नेचर कर सकते हैं जो भी जमा करता है पैसे। तो यहाँ पर ये सिग्नेचर हो गए। सिग्नेचर के बाद यहाँ पर लिखा हुआ कुल राशि शब्दों में, तो यहाँ पर आपको शब्दों में पैसे भर देना है। यहाँ पर आप हमारे एक हज़ार है तो यहाँ पर लिख देंगे, तो ये लिख देना आपको एक हज़ार रुपये मात्र। उसके बाद यहाँ पर अगर आप एक पचास हज़ार से ऊपर पैसे जमा कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर भी भरना होता है। तो यहाँ पर आप इस वाले कॉलम में अपना पैन कार्ड नंबर भर देंगे। हमारे एक हज़ार रुपये यानी पचास से नीचे ही तो इसे छोड़ देंगे। उसके बाद टेलीफोन मोबाइल नंबर दिया गया, इसमें आपको अपना मोबाइल नंबर भर देना है। ये आपका मोबाइल नंबर हो गया।
उसके बाद भुगतान हेतु इसमें आप कुछ नहीं भरेंगे। और नीचे का यहाँ पर कार्यालय के उपयोग प्रविष्ट करता और कैशियर, टेलर और जांचकर्ता अधिकारी, इसमें आपको कुछ नहीं भरना है। इस साइड का आपका जो पूरा फॉर्म है कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पर जो दूसरी साइड का उसको भी आपको सेम तरीके से भर देना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको डेट भरनी है। शाखा में जमा किया तो जिस भी ब्रांच में आप जमा कर रहे हैं उस ब्रांच का नाम भर देंगे। मेरा खाता शाखा में है तो जिस भी ब्रांच में आपका खाता है वो यहाँ पर भर देंगे ब्रांच का नाम। पूरा नाम जो भी आपका होता है वो पूरा नाम भर देंगे। और यहाँ पर आपको पूरा अकाउंट नंबर भर देना है। ये अकाउंट नंबर हो गया। वर्चुअल खाता को आप ऐसा ही छोड़ देंगे और खाते का प्रकार यहाँ पर बचत खाता यानी जो भी जो भी आपका अकाउंट होता है जिस टाइप का भी वो यहाँ पर भर देंगे। नीचे पूछा गया विवरण, तो यहाँ पर आपको अलग अलग पैसे लिखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जो भी आपका टोटल अमाउंट होता है वो यहाँ पर भर देंगे और ये चिन्ह लगा देंगे। कुल राशि पूछी जाएगी रुपए में तो वैसे ही आपको लिख देना है एक हज़ार। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ नहीं भरना, आपका फॉर्म पूरा कंप्लीट हो चुका है। एक बार आपको अगर समराइज करके बताऊँ मैं तो इस साइड आपको जिस शाखा में आपने पैसे जमा किए उस शाखा का नाम, जिस शाखा में आपका अकाउंट है उस शाखा का नाम, डेट यहाँ पर, खाते का प्रकार, यहाँ पर अकाउंट नंबर, चेक से जमा करना चाहते हैं तो यहाँ पर चेक की डिटेल्स भरेंगे और यहाँ पर कैश जमा करना चाहते हैं तो कैश की डिटेल्स भरेंगे। आप कभी भी दोनों चीज़ों को एक साथ जमा ना करें। अगर आप चेक और कैश की राशि एक साथ जमा कर रहे हैं तो आप दोनों के लिए अलग अलग फॉर्म भर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर टोटल अमाउंट्स भरेंगे, जमाकर्ता के सिग्नेचर, यहाँ पर राशि डालेंगे शब्दों में। उसके बाद एक पचास हज़ार से ऊपर पैसे होते हैं तो यहाँ पर पैन कार्ड नंबर, यहाँ पर आपका अपना मोबाइल नंबर। उसके बाद जो फॉर्म का दूसरा साइड होता है उसमें जिस भी खाते में आप जिस भी ब्रांच में आप जमा कर रहे हैं उस ब्रांच का नाम, जिस ब्रांच में आपका अकाउंट है उस ब्रांच का नाम, आपका पूरा नाम जो अकाउंट में है, आपका खाता संख्या, टोटल राशि यहाँ पर, टोटल राशि शब्दों में। तो ये कंप्लीट फॉर्म आपका भर चुका है। I hope आपको वीडियो में बताई हुई जानकारी काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको हमारी video pasand aayi हो तो वीडियो को like करें और ऐसी और वीडियोज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें।